पिछले 30-40 साल की राजनीति में खासकर ऐसा पहली बार हुआ कि पूरा विपक्ष एकजुट हो गया कि इस बार प्रधानमंत्री Narendra Modi को किसी भी तरीके से सत्ता से बाहर रखना है, लेकिन उसके बाद भी ग्राउंड ज़ीरो पर जो रियलिटी है वो सब देख रहे हैं, समझ रहे हैं। आ, क्या इसके पीछे की वजह आपको नज़र आती है? और जो इंडिया गठबंधन, जिसको आप इंडी गठबंधन कहते हैं, उसमें कमी कहाँ रह गई, उसकी कमज़ोरी क्या आपको नज़र आती है? अब तो चुनाव लगभग ख़त्म हो गया।
मैंने सुना है कि वो अपनी कमजोरियों की डिस्कशन करने के लिए बैठने वाले हैं। मैं इसे अच्छा मानता हूँ कि कम से कम वो बैठ करके अपनी कमजोरियों पर, और नतीजे के भी पहले ही बैठने वाले हैं कमजोरियों पर चर्चा करने के लिए। अगर ये लोकतंत्र में तो वे आत्मनिरीक्षण करते हैं, उनकी कमियां क्या है ढूंढते हैं, तो अच्छी चीज़ है। और उनकी कमियां हमारे ध्यान में आएगी तो हम भी देखेंगे भी भविष्य में कमियां हमारे यहाँ ना आ जाए। हम तो इसको देखेंगे।
आपके हिसाब से कहाँ कमी रह गई विपक्ष में? अवसरवादिता थी, राजनीतिक विचारधारा की समानता की कमी थी?
देखिए, INDI alliance के जो लोग हैं, इनमें तीन कैरेक्टर, तीन उनके डीएनए में तीन चीज़ें कॉमन है। एक है ये घोर सांप्रदायिक है, दूसरा ये घोर जातिवादी है, तीसरा ये घोर परिवारवादी है। ये इनके डीएनए में है। अब उनको समझ नहीं आ रहा है कि देश की जो नई जनरेशन है वो आज़ादी के बाद पैदा हुई जो जनरेशन है उसकी सोच अलग है और वो बहुत बड़ा फोर्स है। वो इन चीज़ों से बाहर निकल चुका है। वो एक ऐसा हिंदुस्तान चाहता है जो सशक्त हो, सामर्थ्यवान हो। वो ये इस प्रकार की भाषा सुनने को भी तैयार नहीं है जी। लेकिन अभी ये घिसी पिटी चीज़ें चल रही है। मैं समझता हूँ कि वे कालबाह्य हो चुके हैं जी।